नमस्कार प्यारे प्रदेश वासियों तो मौझूद हुए हैं आपके सामने हिमाजर प्रदेश की दिन भर की ताजाखवरों के साथ तो आए शुरू करते हैं बिनस में गवाई होए नोन स्टोप ताजाखवरों के सिलसले को मनाली में पंजाब के प्रेटकों ने किया हंगामा ग्रीन टैक्स देने से किया मना मनाली के ग्रीन टेक्स बेरियर पर पंजाब के प्रेटकों ने खूब हंगामा किया दोहो पर लगबग एक बजे ग्रीन टेक्स न देने को लेकर यह प्रेटक टेक्स लेने वाले कर्मियों से उच गए वहीं देखते ही सडक में सो के लगबग मोटर साइकल एकतरित हो गए प्र्यटकों ने मोटर साइकल सडक में ही खड़े कर दियो और नारेबाजी शुरू कर दी वहीं हालात बिगडते देख कर्मियों ने SDM मनाली सहित पुलीस से संपर की SDM सहीच प्लीजवान मोके पर पहुंचे और हालात पर काबू पया गोर तलब है कि मनाली में बहरी राज्जियों के वहनों से ग्रिन टैक्स बसूला जाता है स्कूटर, मोटर साइकल से 100 रुपए, कार से 200 रुपए, वहीं सूमों जैसे वहनों से 300 जबकी बसों सहीत बड़े वहनों से 500 रुपए ग्रिन टैक्स लिया जाता है विग्यापनों में डिगरी देने के दावा करने वाले 11 कोचिंग सेंटरों को नोटिस विग्यापनों में डिगरी देने का दावा करने वाले 11 कोचिंग सेंटरों को नोटिस जारी हुआ है राजे नीजी शिक्षन संस्थान विन्यामक आयों के अदालत में 14 मार्च को इन मामलों की सुनवाई की जाएगी वही सरकार से मंजूरी लिए बिना प्रदेश में हजारों कोचिंग संस्थान खुले हैं एक के कमरे में चल रहे इन संस्थानों में विदार्थियों से मोटी फीस वसुली जा रही है वही सेंटरों में दाखिला लेने के साथ विभिन वेशियों में डिग्रीयों डिप्लोमा देने के विगयापन भी जारी किये गई हैं इसके अत्रिक्ट विन्यामक आयोग ने इन विगयापनों पर स्वता संग्यान लेते हωे नोटीस जारी किये हैं आयो के अध्यक्ष मेजर जनरल सेवा निवरी तातूल कोशिक ने बताय कि कोचिंग संस्थानों से संभधित जानकारी सरकार के साथ भी साज़ा की गई है सरकार की मंजूरी के बिना अधिकाश कोचिंग संस्थान सोसाइटी एक्ट के तहती चल रहे हैं आयों के पास पहुंची शिकाईतों के अनुसार प्रदेश में हजारों कोचिंग सेंटर अर्नियमित तरीके से चलाए जा रहे हैं बूडी दिवाली पर ब्यान देकर फंसे कुशल जेठी बाचपा परवक्ता बलदेव तॉमर बोले सिर्मोर की बेज़ती बाचपा कभी बरदास्त नहीं करेगी मांगे माफी हिमाचल प्रदेश के सिर्मोर जिले में मनाई जाने वाली बूरी दिवाली पर दिये ब्यान के कान कांग्रेस परवक्ता कुशल जेठी बूरे फंस गए है बाचपा ने से सिर्मोर जिले के लोगों का पमान बताया है बाजबा परवक्ता बलदेव तॉमर ने कहा कि कांग्रेस के परवक्ता कुशल जेठी को सिरमोर जिले की जनता का पता पमान करने पर सारवजनिक तोबर माफि मांगने चाहिए इसके अत्रिक तोमर ने कांग्रेस परवक्ता के उस बियान पर खेज जिताया जिसमें उन्होंने कहा कि भगवान राम जब रावन का वद करकर आये थे तो सिर्मोर के लोगों को एक महीने बाद पता लगा था कि भगवान रावन का वद कर दिया है इसलिए सिर्मोर के लोग एक महिने बाद बूरी दिवाली मनाते हैं कांग्रेस परवक्ता कि इस परकार सिर्मोर के बारे में टिपणी न केवल निंदनी है बलके अशोबनी अभी है हिमाचल प्रदेश करमचारी चैन आयोग हमीरपूर को भंग करने के ग्यारा दिन बाद भी ना तो यहां से विभिन भर्तियों का रिकोर्ड प्रदेश लोकसेवा आयोग शिम्रा शिफ्ट हो पाया है और नहीं हमीरपूर आयोग में सेवरत करमचारीयों की अन्य विभागों में समायोजन का कारे मुकमल हो पाया है जिसके चलते करमचारीयों और अभ्यर्टियों में उहा पोहो वाली स्तिती बनी हुई है बता दें की 23 दिसंबर 2022 को आयोग के माध्यम से आयोजित होने वाली जेव आईटी भर्ती परिक्षा का पेपर लिख हुआ था विजिलेंस में आठ लोगों के खिलाब मामला दर्ज होने के बाद प्रदी सरकार ने 26 दिसंबर को चैन आयोग के कामकाज को निलम्बित कर दिया सुखराम बोले बजट का बहाना बनाकर जनता को गुमराह न करे सियम सुखू मुख्य मंत्री सुख विंडर सिंग सुखू बजट का बहाना बनाकर लोगों को गुमराह करने का प्रयास न करे यह बात पामटा सहे में पत्रकार वारता में पूरव उर्जा मंत्री एबं विधायक सुख राम चोदरी ने कही उन्होंने कहा कि 2017 के विधान सभा चुनाब में चुनाब से पहले कांग्रेस द्वारा खोले गए संस्थानों को बाजपान ने बंद करने की बजाए उसके लिए बजट उपलद करवा कर उन्हें चलाने का काम किया था लेकिन सुखु सरकार बदले की भावना से काम कर रही है उन्होंने कहा कि पूरा मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धोमल के राज में 25,000 क्रोड रुपे का कर्द था लेकिन 2017 में बिर्भदर सिंग के समें 50,000 क्रोड कर चड़ाया था इसके अत्रिक सुख्राम ने कहा कि मुख्यमंत्री चुनाव के दोरान लोगों को दी गई दस गारंटियों से ध्यान भटकाने के लिए इस तरह के कदम उठा रहे है कहा कि 30,000,000 महिलाओं को 1500 रुपे महिना देने की चुनाव से पहले बात कही थी वो भी पूरा नहीं हुई इसके विपरित कैबिनेट बैठक में प्रदेश में 1500 स्कूलों को बंद करने का निरने लिया गया है इससे ग्रामिन क्षितर के बच्चे सिख्षा लेने से वंचित रहेंगे साथ ही कहा कि पिछले 6 महिनों से विकास कारे ठाप पड़े है 31 मार्च आने वाला है और मार्च के बाद बजट लैप्स होगा उसकी जिमेदारी कों लेगा शिमला नगरनिगम चुनाप को लेकर बीजेपी की बैठक पूरप सीम जहराम ठाकुने नेताओं से की चर्चा जिताओ उमीदवार पर फोकस हिमाचल की शिमला में नगरनिगम चुनाप को लेकर बाजबा ने अपनी त्यारियां शुरू कर दी है चुनाब की त्यारियों को लेकर पार्टी नेता और कारेकरताओं से फीडबैक लेने के लिए नेता प्रतिपक्स जेराम ठाकु ने शिमला में एक महत्पून बैठकी वहीं इस बैठक में पूर मंतरी सुरेश भारदवाज और प्रदेश उपएधिक संजीव कटवाल विशेश रूप से मौजूद रहे बैठक में नगर निगम चुनाबों को लेकर विश्ट्री चर्चा की गई और आगामी रननीती भी तै की गई है प्रदेश के शिक्षा मंतरी रोहिद ठाकुर बोले पूरब मुख्यमंतरी जराम मुंगेरी लाल के सपने देख रहे है इसमें कर्मचारियों को एरेर और महंगाई भते की किस जारी करने की धनराशी भी शामिल है शिक्षा मंतरी ने आज यहां सच्वाले के कमेटी हाल में प्रेस मेलन में कहा कि हमाचल के बंद किये 286 स्कूलों में चातरों की संक्या सुन्य थी और इनमें शिक्षों की तिनाथी की गई थी किसी भी चातर का पंजिकर नहीं था ये संस्थान पूरब सरकार ने सत्ता से बाहर जाने से छे महा पहले खोली थे इनके अलावा 19 कोलेज बंद किये गए, क्योंकि इन में भी छातरों का पंजीकर नहीं था शिक्षा मंत्री ने कहा कि सरकार ने फैंसला लिया है कि 10 चात्रों वाले प्रात्मिक 25 चात्रों वाले मिडल और 20 चात्रों वाले हाई स्कूल चालू रहेंगे इनको बंद नहीं किया जाएगा वहीं शिक्षा मंतरी का कहना है किसी तरह से वरिष माधिमिक स्कूल में 25-65 चातरों की संख्या वाले कोलेज भी बंद नहीं होंगे मंतरी ने कहा कि प्रदेश के 3000 से अधिक प्राइमरी स्कूल ऐसे हैं जहां सिर्फ एक-एक शिक्षक सिवाईं दे रहे हैं ऐसे स्कूलों में उन शिक्षकों को भेजा जाएगा जो सरकार ने बंद किये हैं 314 स्कूलों में दूसरे स्कूलों से शिक्षक प्रतिन्युक्ति पर भेजे हैं इन स्कूलों में भी बंद हुए स्कूलों के शिक्षकों की तेनाती की जाएगी सेम सुखु ने 6 मार्च को फिर बुलाई के अबनेट बैठक ओपेस के बाद ये दूसरा बड़ा निर्णे ले सकती है सरकार मुख्य मंत्री सुख विंदर सिंग सुखु ने एक सबताहा के भीतर तीसरी मंत्री मंदल बैठक बुलाई है इससे पहले सरकार ने पहले एक मार्च फिर तीन मार्च और उसके बाद अब 6 मार्च यानी कल दो पर दो बजे मंत्री मंदल की बैठक बुलाई है ऐसे में सरकार पुराणी पेंशन योजना ओपिएस को एक अप्रैल 2023 से लागू करने के बाद दूसरा बड़ा निरने ले सकती है यह बड़ा निरने 18 से 60 वर्ष की महिलाओं को 1500 रुपे देने के विशेय में हो सकता है जिसके लिए सामाजिक निया इवंवादिकारिता मंत्री डोक्टर धनिदाम शांडिल के अधिक्षता में मंत्री मंदली उप समीती का गठन किया गया है दूसरे और बैठक में 380 से अधिक शिक्षन संस्थानों को डिनोटिफाई करने या संचालित करने के लिए शिक्षा विभाग की तरब से परस्ताब लाए जाने पर निरने लिया जा सकता है इसी तरह से सरकार को अंटिटी भरती मामले को लेकर भी निरने लेना है जिस पर सरकारी स्थर पर मंत्रना की जा रही है विभिन विभागों के तरब से लाए जाने वाले परस्ताबों पर मंत्री मंदल बैठक में मोहर लग सकती है तो ये हैं आज दिन भर के मुख्य समाचार तो प्रदेश की ताजा खबरों को पाने के लिए चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वोचिंग जैहिंग जैहिमाचल सेशलिस्ट मनमोनी वशी करन वा मुठ करनी गर बैठे ग्याना गंटों में एटू जैट समस्याओं का पक्का समाधान करवाएं 101% रंटी स्टांप पेपर पर लिख कर लें अभी फोन करें मोबाइल नमबर डवल एट सिस जिरो फाइव एट वन डवल सिस फाइव